हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। दुनिया में बहुत सारी खोज ज़रूरत पड़ने पर हुई है। कुछ चीज़ें ऐसी खोजी गई जो शुरुआत में असरदार साबित हुई, लेकिन समय बीतने पर ऐसी चीज़ों से फ़ायदे से ज़्यादा नुकसान होने लगा। आज हम एक ऐसे ही जहर के बारे में बात करेंगे जिसको शुरुआत में दवा मान लिया गया था। तो वीडियो में हमारे साथ बने रहे। 1914 में जब यूरोप में वर्ल्ड वॉर वन चल रहा था, तब ज़मीनी लड़ाई में ट्रेंच वॉरफेयर प्रकार का युद्ध भी शुरू हुआ, जहां आठ फीट गहरा खड्डा खोदा जाता था और उसमें खड़े रहकर सिपाही दुश्मनों पर हमला करते थे और वापस उसी ट्रेंच में छुप जाया करते थे। इस तरीके में सबसे खराब बात यह थी कि अगर किसी घायल सिपाही की मौत हो जाती है तो भी उसके शव को बाहर निकालना मुश्किल होता था, क्योंकि हर तरफ गोलीबारी, बमबारी जैसे हमले हुआ करते थे। तो बाकी सिपाहियों को कई दिनों तक या फिर कई हफ्तों तक उसी शव के बीच अपनी लड़ाई जारी रखनी पड़ती थी। ऐसे में जब किसी इंसानी शव को सम्मान के साथ दफनाया ना जाए, तब शरीर चूहे और बाकी कीड़े खाने लगते हैं और बाद में धीरे धीरे वह शव और भी सड़ने लगता है, जिससे बहुत सारी जानलेवा बीमारियां फैलती है। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में भी इसी तरह हजारों लाखों सिपाहियों ने अपनी जान गंवाई थी। लड़ाई खत्म होने के बाद इस तरह की बीमारियों के वाहक जो कीड़े या चूहे इत्यादि होते हैं, उनसे बचा कैसे जाए, इस पर एक खोज शुरू हुई। तब इसके लिए कौन सा असरदार कीटनाशक बनाया जाए, इसकी खोज स्विस नागरिक पॉल म्यूलर ने 1939 में की और इस खोज का नाम DDT था, जिसको डाइक्लोरो डाइफिनाइल ट्राइक्लोरोइथेन के नाम से भी बेहतर जानते हैं। असल में 1874 में एक ऑस्ट्रियन केमिस्ट Othmar Zeidler ने इसे बनाया था, लेकिन इसको घातक कीटनाशक बनाने का पूरा श्रेय पॉल म्यूलर को देना चाहिए और यह श्रेय उनको मिला भी जब 1948 में पॉल म्यूलर को इसके लिए नोबेल प्राइज दिया गया था। 1940 में इसके सारे अधिकार पॉल म्यूलर को मिले। सेकंड वर्ल्ड वॉर में जापान के विरुद्ध जब अमेरिकन सिपाही एशियाई जंगलों में लड़ रहे थे, तब बरसाती जंगलों के मच्छरों और बाकी कीड़े अमेरिकन सिपाहियों को बीमार बना रहे थे। तब उस मोर्चे के सेनापति डगलस मैकआर्थर ने अमेरिकन सरकार को परिस्थिति की सही जानकारी दी और बताया कि किस तरह अमेरिकन सिपाही युद्ध मैदान में बीमार पड़ रहे हैं। तब अमेरिकन सरकार ने बहुत बड़ी मात्रा में DDT फिलीपाइंस भेजा और वहां पर इसको छिड़कवाया भी, और ये बहुत ज़्यादा असरदार साबित हुआ। इसके असर को देख वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने दुनिया में बहुत सारे देशों में इसका उपयोग करने की सलाह दी। यूरोप, रशिया और नॉर्थ अमेरिका इसका असर सेकंड वर्ल्ड वॉर के दौरान ही देख चुके थे। अब बारी एशिया के और अफ्रीका के कई सारे देशों की थी, जिसमें भारत भी शामिल था। मच्छर और बाकी कीड़े मारने पर जानलेवा बीमारियां धीरे धीरे खत्म हो रही थी और हर जगह इसका असर भी देखने को मिल रहा था। लेकिन ये असर लंबे समय तक नहीं टिका, एक समय के बाद ये चीज़ भी लोगों के ध्यान में आई कि DDT के घातक असर के सामने मच्छर और बाकी कीड़े अपनी प्रतिकारक शक्ति बढ़ा चुके थे। अब DDT उन पर किसी भी तरह का कोई भी घातक असर नहीं दिखा पा रहा था। अगर असर कहीं दिख रही थी तो वो है लोगों की सेहत पर और नेचर पर। Rachel Carson नाम की मरीन बायोलॉजिस्ट, जिसका एक खास इंटरेस्ट नेचर की स्टडी में भी था, उसने अपनी बुक साइलेंट स्प्रिंग में DDT के खतरनाक साइड इफेक्ट्स के बारे में बताया। ये बात इस दावे के साथ भी की गई कि DDT का एक साइड इफेक्ट कैंसर जैसी जानलेवा बीमारी भी है। Rachel Carson के इस दावे ने DDT बनाने वाली कंपनियों में खलबली मचा दी थी, क्योंकि इससे पहले DDT पर कोई खास रिसर्च नहीं हुई थी। लेकिन जैसे जैसे इस बात पर और रिसर्च की तो Rachel Carson की बात सच होती दिखाई देने लगी। तब सबसे पहले अमेरिका ने और बाद में यूरोप ने DDT के बनाने पर और उसके छिड़काव करने पर बैन लगाना शुरू कर दिया। इसका सबसे हैरान कर देने वाला अच्छा नतीजा ये मिला जब अमेरिका का राष्ट्रीय पक्षी बाज जो है, जो उस समय लुप्त होने की कगार पर था, उसको नया जीवन दान मिला। बाज के साथ फाल्कन नाम के पक्षी को भी जीवन दान मिला था। इस तरह Rachel Carson ने इंसानी जिंदगी के साथ साथ प्रकृति को भी बचा लिया। उम्मीद है हमारे आज की वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगी होगी। अगर हाँ तो इस वीडियो को आप अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें। अगर आप आगे भी इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन बटन दबा दें। अभी के लिए इतना ही। Have a good day.